तो स्वागत है आप सभी का Gyapanacademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 6 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है Aalmi hiddat। इसको एक और नाम से जाना जाता है Tamazate arzi। Tamazate arzi भी कहते हैं या फिर इसको Aalmi hiddat भी कहते हैं। इंग्लिश में बोला जाता है Global warming। क्या है Aalmi hiddat, किसे कहते हैं Global warming, ये हर एक चीज़ आप लोग जानेंगे। Aalmi hiddat के दुनिया पर जो है किस तरह का इफ़ेक्ट देखने को मिल रहा है, किस तरह प्रभावित कर रहा है Aalmi hiddat पूरी दुनिया के लोगों को और यहाँ तक कि ज़मीन हमारे पृथ्वी को, और इसके क्या-क्या नुकसान है। वैसे तो इसका कोई फ़ायदा है नहीं, सिर्फ नुकसान ही है। तो क्या-क्या नुकसान है, हर एक चीज़ आप लोग Aalmi hiddat के बारे में जानेंगे। पूरा चैप्टर हम लोग आज के इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, ये चैप्टर एक मजमून है यानी कि निबंध है। मैं आप लोगों को बता भी चुकी हूँ कई बार मजमून किसे कहते हैं। किसी भी टॉपिक पर उसके बारे में पूरी जानकारी सिलसिलेवार तरीके से लिखकर बता देना ही मजमून यानी कि निबंध कहलाता है और इंग्लिश में कहते हैं एसे। तो ये चैप्टर क्या है, मजमून यानी कि निबंध है। किस पर ये मजमून लिखा गया है, तो Aalmi hiddat यानी कि Global warming पर लिखा गया है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है, ढेर सारी चीज़ें आप लोगों को जानने को मिलेगा इस चैप्टर में और इस पूरे वीडियो में, ठीक है। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जब आप लोग, अगर आप लोग के पास बुक होगा तो चैप्टर नंबर 6 Aalmi hiddat ओपन करके अगर आप लोग देखेंगे तो स्टार्टिंग में ही लिखा गया है कि हम जिस ज़मीन पर रहते हैं वह एक सैयारा है। अच्छा, ज़मीन देखिए हिंदी में कहते हैं पृथ्वी और इंग्लिश में कहते हैं क्या, अर्थ। यानी कि हिंदी में कहते हैं पृथ्वी को, वो तो पृथ्वी बोलते ही हैं, और इंग्लिश में कहते हैं अर्थ। लेकिन उर्दू में क्या कहते हैं, क्या उर्दू में पृथ्वी कहते हैं या फिर अर्थ ही कहते हैं? उर्दू में क्या कहते हैं, तो सुनिए, उर्दू में पृथ्वी या फिर अर्थ को ज़मीन कहते हैं। जी हाँ, ज़मीन। हिंदी में पृथ्वी, इंग्लिश में अर्थ और उर्दू में ज़मीन। तो हम जिस ज़मीन पर रहते हैं यानी कि जिस पृथ्वी पर हम लोग रहते हैं वह एक सैयारा है यानी कि प्लानेट है। सैयारा को हिंदी में कहते हैं ग्रह और इंग्लिश में कहते हैं प्लानेट। और आप लोग जानते भी होंगे, सिक्स सेवन क्लास में बता दिया जाता है कि प्लानेट किसे कहते हैं। एक बार मैं फिर से आप लोग को रिवाइज़ करा दे रही हूँ। देखिए, सूरज या फिर किसी अन्य तारे, सूरज या फिर किसी और तारे के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पिंड को ही हम लोग कहते हैं सैयारा यानी कि प्लानेट। तो हम लोगों का जो पृथ्वी है, ज़मीन, ये भी सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाता है, यानी कि ज़मीन हम लोग का पृथ्वी क्या है, ये भी एक सैयारा और यानी कि प्लानेट है। और इस तरह ढेर सारे प्लानेट हैं, आप लोग पढ़े भी होंगे, मरकरी, जुपिटर, यूरेनस, वेनस वगैरह। तो लेकिन इन सभी ग्रहों में, इन सभी प्लानेट में, इन सभी सैयारों में पृथ्वी एकमात्र ऐसा प्लानेट है जहाँ पर जीवन संभव है, लाइफ पॉसिबल है। पृथ्वी को छोड़कर बाकी जितने भी सैयारे हैं ना, वहाँ का इन्वायरमेंट और क्लाइमेट सभी जीव जंतुओं और पेड़ पौधों के लिए मुनासिब है ही नहीं, यानी कि सूटेबल है ही नहीं।
कहीं पर बहुत ज़्यादा ठंडी ही पड़ती है, एक्सेस ठंडी, कहीं बहुत ज़्यादा गर्मी ही लगती है, कहीं आंधी तूफ़ान ही आते रहता है दूसरे सैयारे पर। यानी कि दूसरा जो सैयारा है, दूसरा ग्रह, वहाँ का जो इन्वायरमेंट और क्लाइमेट है, वहाँ का जो ज़मीन का दर्जा हरारत आप बोल सकते हैं, वो जीव जंतुओं के लिए, सभी जानदारों के लिए सूटेबल नहीं है, मुनासिब नहीं है। लेकिन बात करें पृथ्वी की, तो हमारा जो पृथ्वी है, यहाँ का इन्वायरमेंट, यहाँ का क्लाइमेट, यहाँ तक कि पृथ्वी का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर, खुद पृथ्वी ही सभी जीव जंतु, जानदारों और पेड़ पौधों के लिए मुनासिब है, यानी कि सूटेबल है, और इसीलिए यहाँ पर लाइफ पॉसिबल है। सभी जीव जंतु, जानदार, पेड़ पौधे वगैरह सब पृथ्वी पर ही रहा करते हैं। सोचिए हमारा पृथ्वी कितना खूबसूरत, इसको ब्लू प्लानट भी कहा जाता है, ठीक है। तो वही आगे लिखा गया है कि ज़मीन सभी जानदारों के लिए बहुत मुनासिब है, यानी कि पृथ्वी सभी जानदारों यानी कि सभी जीव जंतुओं के लिए बहुत मुनासिब है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है, और इसीलिए यहाँ पर सभी तरह के जीव जंतु रहते हैं, सभी तरह के इंसान रहते हैं। किसी के अंदर ईगो ज़्यादा होता है, किसी के अंदर ईगो, अलग अलग टाइप के इंसान होते हैं। <laughs> क्या बताया जाए, अब इंसानों की कोई कमी नहीं है, हर इंसान अपने आप में यूनिक होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा गया है, लेकिन पिछले 30-40 वर्षों से हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत रफ्ता रफ्ता बढ़ रहा है। पिछले 30-40 वर्षों से हमारे ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर रफ्ता रफ्ता यानी कि धीरे धीरे बढ़ रहा है। अब आप लोग यहाँ पर समझिए कि Aalmi hiddat यानी कि Tamazate arzi कहते किसे हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान है, उतना टफ है नहीं, बहुत सारे लोग इसको टफ समझ लेते हैं, वो गॉड Aalmi hiddat किसे कहते हैं। बहुत ही सिंपल है। देखिए हम लोग का ज़मीन है, पृथ्वी है, और इसका जो धीरे धीरे टेम्परेचर दर्जा हरारत बढ़ता रहता है ना, तो इस दर्जा हरारत यानी कि बढ़ंती को ही, टेम्परेचर की बढ़ंती को ही हम लोग कहते हैं Aalmi hiddat या फिर Tamazate arzi, और कुछ नहीं है। देखिए इसको याद रखना इंग्लिश में आसान है, Global warming. ग्लोब मतलब पृथ्वी और वार्मिंग मतलब गर्म होना, यानी कि पृथ्वी का गर्म होना ही Global warming कहलाता है। जैसे जैसे पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ता है, इसका मतलब Global warming यानी कि Aalmi hiddat बढ़ता है, ठीक है। तो इसी को तो कहते हैं Aalmi hiddat. अब Aalmi hiddat यानी कि Global warming के बढ़ने से क्या नुकसान होता है ये मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन आगे देखिए पूरी दुनिया में पिछले 10 वर्षों से इस पर बहुत जिक्र और चर्चा हो रहा है। इस पर यहाँ पर लिखना मैं भूल गई हूँ, पर रहेगा इस पर, ठीक है, इस पर पूरी दुनिया में पिछले 10 वर्षों से यानी पिछले 10 सालों से इस पर बहुत जिक्र और चर्चा हो रहा है, क्योंकि जो Aalmi hiddat है यानी कि Global warming ये बढ़ रहा है, यानी कि पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, और इसीलिए ये हमारे लिए चर्चा का विषय बन गया है। 10 सालों से पूरी दुनिया इस पर चर्चा कर रही है और Global warming पर जिक्र हो रहा है। आज Global warming एक संगीन आलमी मसला और चैलेंज बन चुका है। आज Global warming जो है एक संगीन आलमी मसला यानी कि पूरी दुनिया के लिए एक सीरियस मसला बन गया है।
और चैलेंज बन चुका है कि किस तरह Aalmi hiddat यानी कि Tamazate arzi या फिर Global warming को कम किया जाए, कैसे Global warming को कम किया जाए, क्योंकि पृथ्वी का टेम्परेचर लगातार ही बढ़ते चला जा रहा है, ठीक है। तो इसीलिए चैलेंज बन चुका है पूरी दुनिया के लिए कैसे कम किया जाए। दुनिया के सारे साइंसदान यानी कि दुनिया के सारे साइंटिस्ट इस मतलब इस मसला पर बहुत फ़िक्रमंद है, बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। अमेरिका, जर्मनी, यूएनओ में इस मसले पर साइंसदानों के दरमियान काफ़ी तबादला ख़यालात हुए और इससे निजात पाने के लिए कई अहम इकदाम इन ममालिक में लिए जा रहे हैं। अमेरिका, जर्मनी, यूएनओ, ठीक है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो अमेरिका, जर्मनी, यूएनओ में इस मसले पर साइंटिस्ट जो हैं, साइंटिस्ट के दरमियान काफ़ी तबादला ख़यालात हैं। बहुत सारे अलग अलग साइंटिस्ट जो है ना अपने अपने ख़यालात ज़ाहिर कर रहे हैं Global warming को कम करने के लिए और इससे निजात पाने के लिए, Global warming से छुटकारा पाने के लिए जो अलग अलग ममालिक हैं, अलग अलग मुल्क यानी कि देश अपना अहम कदम उठा रहे हैं कि किसी तरह Global warming को कम करना और किसी तरह इससे छुटकारा पाना है, ठीक है। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए कि Aalmi hiddat कहते किसे हैं और Aalmi hiddat जो है ना एक चर्चा का विषय बन गया है, पूरी दुनिया के लिए एक सीरियस मसला बन गया है, एक चैलेंज बन गया है कि किसी तरह Global warming को कम करना है, इससे छुटकारा पाना है। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए, लेकिन अब बात आती है कि ये Aalmi hiddat यानी कि Global warming बढ़ता कैसे है, मतलब वजह क्या है, कारण क्या है। So after all we need to understand that what is the reason of increasing global warming. Global warming बढ़ने का कारण क्या है, तो समझिए यहाँ पर Global warming बढ़ने का पहला वजह तो ये है कि ग्रीन हाउस गैस, यानी कि ग्रीन हाउस गैस की वजह से Global warming बढ़ता है। और दूसरा अहम वजह यह है कि हम लोग खुद इंसान ही कुछ ऐसी सरगर्मियाँ करते हैं, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जिसके वजह से Global warming बढ़ता है। ग्रीन हाउस गैस और अहम वजह हम इंसानों के कुछ सरगर्मियाँ हैं जिसको साइंस की ज़ुबान में ग्रीन हाउस गैसों के असरात यानी कि effect of green house gas कहते हैं। ध्यान से समझिए यहाँ पर Global warming के बढ़ने का पहला तो कारण ग्रीन हाउस गैस है जिसकी वजह से Global warming बढ़ता है। दूसरा कारण और अहम वजह जो महत्वपूर्ण कारण है वो हम लोग खुद इंसान हैं। हम लोग इस दुनिया पर जितने भी लोग रहते हैं, सोचिए ना इस दुनिया की पूरी दुनिया की आबादी कितनी है, सभी लोग जो है ना को, कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिसकी वजह से Global warming बढ़ता है, जैसे कि पॉलीथीन वगैरह जलाना, धुआं करना और इतने सारे जो आप बोल सकते हैं वेस्ट मटेरियल होते हैं वो नदी तालाब वगैरह में फेंक दिए जाते हैं, जलाए जाते हैं। तो ये जो प्रदूषण होता है ना, पोल्यूशन, पोल्यूशन से भी मतलब पोल्यूशन ही आप बोल सकते हैं एक ऐसा ज़रिया है जो कि Global warming को बढ़ाता है। तो जितना ही ज़्यादा पॉल्यूशन कम रहेगा, प्रदूषण कम रहेगा, Global warming भी कम होगा। और जो ग्रीन हाउस गैस है ना, इसके असरात यानी कि इफ़ेक्ट भी कम होंगे। तो हम सभी इंसान इस दुनिया पर जितने भी लोग रहते हैं ना, सभी इंसानों की वजह से ही एक तरह से बोला जा सकता है कि Global warming बढ़ता है। हम सभी इंसान प्लास्टिक का ज़्यादा यूज़ करते हैं, बहुत सारी ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैस बढ़ता है, और जब ग्रीन हाउस गैस बढ़ेगा तो Global warming बढ़ेगा, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस ही Global warming बढ़ाता है और इसी को कहते हैं हम लोग effect of green house gas. अब आप लोग सोच रहे होंगे, आप लोग के दिमाग में ये ज़रूर सवाल आया होगा कि आखिर ये ग्रीन हाउस गैस किस तरह Global warming को बढ़ाता है, कैसे बढ़ाता है, आप हमको ये बता दीजिए। ज़रूर आप लोग के माइंड में ये सवाल आया होगा। तो सुनिए, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि ग्रीन हाउस गैस में कौन-कौन सी गैसें आती हैं। ग्रीन हाउस गैस में सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, सी एच फोर यानी कि मीथेन, एन ओ टू यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड और ओ थ्री यानी कि ओजोन। ये जो चारों गैस है ना, ये मेन मेन गैस है। मतलब इन चारों गैसों को बोला जाता है ग्रीन हाउस गैस। बाकी इन सभी गैसों को छोड़कर और भी ढेर सारी गैसें हैं जो कि ग्रीन हाउस गैस कहलाती हैं, लेकिन जो मेन खलनायक जो है ना, आप बोल सकते हैं खलनायक, ये चारों हैं। और इन चारों में से जो सबसे ज़्यादा खतरनाक है, सबसे मेन खलनायक है, वो है सी एच फोर यानी कि मीथेन। मीथेन गैस को ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है, क्योंकि यही मतलब बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार होता है Global warming को बढ़ाने के लिए। तो इसीलिए सी एच फोर यानी कि मीथेन को ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। अब समझिए कि ये कैसे ग्रीन हाउस गैस जो होते हैं ना, ये कैसे Global warming को बढ़ाते हैं, कैसे पृथ्वी के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं। समझिए, जो सूरज होता है ना, सूरज से किरणें आती है पृथ्वी पर और पृथ्वी से नॉर्मली टकरा कर वापस लौट जाती हैं। लेकिन होता ये है ना, जब ग्रीन हाउस गैस ज़्यादा पृथ्वी पर इसका ज़्यादा उत्पादन होगा, ज़्यादा इंक्रीजिंग होगा, ग्रीन हाउस गैस पृथ्वी पर ज़्यादा इंक्रीज़ करेगी, ज़्यादा बढ़ंती होगी, तो ये ग्रीन हाउस गैस सूरज से आ रही किरणों को ऑब्जर्व कर लेता है, यानी कि अवशोषित कर लेता है और दोबारा उन किरणों को पृथ्वी से टकराकर वापस जाने नहीं देता है। और इस तरह सूरज की किरणें पृथ्वी पर ही अवशोषित होकर रह जाती हैं, जिसकी वजह से पृथ्वी धीरे-धीरे गर्म होना स्टार्ट हो जाता है, वार्म होना स्टार्ट हो जाता है, गर्म होना स्टार्ट, और उसका टेम्परेचर यानी कि दर्जा हरारत बढ़, बढ़ने लगता है। एक और वजह यह भी है कि पृथ्वी पर जब जंगल नहीं रहेंगे, पेड़ पौधे नहीं रहेंगे, सिर्फ सादा खाली मैदान रहेगा, ठीक है, तो डायरेक्ट सूरज की किरणें आती हैं और डायरेक्ट ज़मीन पर यानी कि भूमि पर पड़ती हैं, जिसकी वजह से भूमि गर्म हो जाता है, यानी कि जो पृथ्वी है वो धीरे धीरे गर्म होना स्टार्ट कर देती है। तो जितना ही ज़्यादा ज़मीन पर, पृथ्वी पर पेड़ पौधे रहेंगे, जंगल रहेगा, तो सूरज की किरणें आएंगी, तो क्या होता है कि पेड़ पौधों और जंगल पर पड़ने की वजह से फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। डायरेक्ट धूप जो है ना ज़मीन पर नहीं पड़ता है, पेड़ पौधों पर पड़ता है, और इस तरह होता यह है कि पृथ्वी का टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। लेकिन आजकल सबसे ज़्यादा पेड़ पौधे काट दिए जा रहे हैं, खाली ज़मीन, खाली मैदान छोड़ दिया जा रहा है, और इस तरह होता यह है कि प्रकाश की किरणें डायरेक्ट धूप जो है ना ज़मीन पर पड़ता है, भूमि पर पड़ता है, और इस तरह पृथ्वी गर्म होती है। तो ये बहुत सारे कारण होते हैं क्या? Aalmi hiddat यानी कि Global warming के बढ़ने के। और I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे ये green house gas global warming को बढ़ाता है। बस अवशोषित कर लेगा, जो धूप आ रही है सूरज से, उन सभी धूप को ग्रीन हाउस गैस अवशोषित कर लेगा, ऑब्जर्व कर लेगा, तो पृथ्वी गर्म ही ना होगी, जिसकी वजह से Global warming बढ़ेगा। और पेड़ पौधे नहीं रहेंगे पृथ्वी पर, डायरेक्ट खाली मैदान रहेगा, तो धूप आएंगी और डायरेक्ट ज़मीन पर यानी कि भूमि पर लगेगा, जिसको वजह से भूमि यानी कि ज़मीन गर्म होगा। तो ये बहुत सारे कारण हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, ये जो कि ग्रीन हाउस गैस है, सी ओ टू पहले के मुकाबले में इकतीस प्रतिशत और सी एच फोर एक सौ उनचास प्रतिशत ज़्यादा पैदा होने लगी है। यानी कि पहले के मुकाबले में C O two carbon dioxide में कितना इजाफा हुआ है, कितनी बढ़ंती हुई है, तो इकतीस प्रतिशत। सोचिए इकतीस प्रतिशत ज़्यादा सी ओ टू निकल रहा है, पैदा हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा निकल रहा है। और मीथेन गैस, सोचिए सी एच फोर तो इसको कहते हैं हम लोग ग्रीन हाउस गैस, मतलब मेन खलनायक तो यही होता है जो कि ज़्यादातर Global warming को यही बढ़ाता है। तो सी एच फोर की जो इंक्रीजमेंट है देखिए इसका सबसे ज़्यादा है एक सौ उनचास प्रतिशत। पहले के मुकाबले में मीथेन गैस में कितना इजाफा हुआ है, कितनी बढ़ंती हुई है, तो एक सौ उनचास प्रतिशत की बढ़ंती हुई है। सोचिए, तो Global warming बढ़ेगा नहीं। मीथेन मीथेन गैस जो होता है ना, वो धान के खेतों और गाय भैंस के गोबरों से ज़्यादा निकलता है और कारखानों, मोटर गाड़ियों के इजाफा और जंगलों के बेतहाशा कटने से इस तरह के गैस ज़्यादा पैदा हो रही है। सबसे ज़्यादा मीथेन गैस कहाँ से निकलता है, तो धान के खेतों और गाय भैंस के गोबरों से निकलता है सबसे ज़्यादा मीथेन गैस। ठीक, और बाकी जितने भी गैस है, सभी तरह की गैस कल कारखानों, मोटर गाड़ियों में इजाफा और जंगल के बेतहाशा कटने की वजह से और भी जितने भी गैस है ग्रीन हाउस गैस में इजाफा हो रही है, मतलब ग्रीन हाउस गैस पैदा हो रहे हैं। ये ढेर सारे कारण हैं। साइंसदानों के मुताबिक हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ बरसों में तकरीबन ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ गया है। याद रखना है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, यहाँ से भी पूछ देता है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ देता है कि सी ओ टू पहले के मुकाबले में कितना इजाफा हुआ है सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस में, तो ऑप्शन में दिया रहेगा इकतीस प्रतिशत। या फिर ये भी क्वेश्चन पूछ दे पूछ सकता है कि मीथेन गैस में कितना परसेंट का इजाफा हुआ है, ऑप्शन में दिया रहेगा एक सौ उनचास प्रतिशत। यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि साइंसदानों के मुताबिक हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ वर्षों में कितना बढ़ गया है, ऑप्शन में दिया रहेगा ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड। इसको आप लोगों को टिक कर देना है। ध्यान में रहे, कभी कभी इस तरह लिखता है पॉइंट ज़ीरो सेवन फाइव। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि अरे ये तो यही है, इसी को टिक लगा कर चले आते हैं, जबकि आप लोग को ध्यान से देखना है। ज़ीरो के बाद पॉइंट रहेगा, उसके बाद से सात और पाँच, ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ गया है पिछले सौ सालों से। क्वेश्चन पूछे तो एकदम ध्यान से सोच समझ कर आप लोग को आंसर देना है। अगर यही हालत रही अगर इसी तरह Global warming बढ़ता रहा तो 21वीं सदी में एक डिग्री सेंटीग्रेड से सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड तक का इजाफा हो जाएगा, जो हमारे लिए बहुत ही तशवीशनाक बात है। मतलब अगर इसी तरह Global warming बढ़ता रहा तो आने वाली 21वीं सदी में एक डिग्री सेंटीग्रेड से सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड तक का इजाफा हो जाएगा, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक और ख़तरनाक और शर्मनाक बात है। अब आप लोग कहेंगे कि आखिर Aalmi hiddat के नुकसान क्या है, इससे होता क्या है, बढ़ता है तो आखिर इसके नुकसान क्या है, ये तो हमें बताइए, तभी तो हम लोग डरेंगे। तो चलिए अब मैं आप लोगों को नुकसान बताती हूँ। यहाँ तक तो आप लोग Aalmi hiddat समझ गए, Aalmi hiddat किसे कहते हैं, Global warming है क्या चीज़ और किस तरह ये चर्चा का विषय बना, इसके क्या कारण है जिसकी वजह से Global warming बढ़ता है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दी। अब समझते हैं नुकसान, इससे क्या नुकसान होता है। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग Global warming के नुकसान को समझ लेते हैं कि अगर Global warming बढ़ता है तो उसके क्या-क्या नुकसान हैं। देखिए, सबसे पहले तो अगर Global warming बढ़ेगा यानी कि ज़मीन का दर्जा हरारत टेम्परेचर बढ़ेगा, तो ऑब्वियसली बात है कि जो बड़े-बड़े बर्फ़ के तोंदे हैं, बड़े-बड़े बर्फ़ के गोले, वो पिघलेंगे, ग्लेशियर पिघलेगा, जिसके वजह से समुद्र में जो पानी का सतह है, स्तर, वो बढ़ेगा, यानी कि पानी का लेवल बढ़ेगा। और जितने भी समुद्र के किनारे मुल्क आबाद है, जितने भी देश हैं या फिर जितने भी द्वीप वगैरह हैं, मालदीव वगैरह, तो जितने भी द्वीप और देश हैं उनके डूबने का खतरा बढ़ जाता है। ये सबसे बड़ा नुकसान हम सभी लोगों के लिए है। जितने भी समुद्र के किनारे देश आबाद हैं वो सभी मुल्क डूब जाएंगे, वो सभी देश डूब जाएंगे, द्वीप वगैरह डूब जाएगा। तो इससे बड़ा नुकसान हम सभी लोगों के लिए और क्या हो सकता है। उसके साथ साथ Global warming बढ़ने से आब व हवा में तब्दीली आती है, यानी कि क्लाइमेट में चेंजेस आता है। देखा जा रहा है कि जिस जगह पर पहले ठंडी पड़ा करता था, अब वहाँ पर धीरे धीरे गर्मी लगना स्टार्ट हो चुका है। बिन मौसम बरसात होना, बारिश होना, या फिर ठंडी के जगह गर्मी लगना, गर्मी की जगह ठंडी लगना, तो ये जो क्लाइमेट में चेंजेस आ रही है, आब हवा में तब्दीली है, Global warming बढ़ने की वजह से ही है। यहाँ तक कि जितने भी पेड़ पौधे जीव जंतु हैं वो ज़मीन से ख़त्म होते जा रहे हैं। किसकी वजह से? Global warming बढ़ने की वजह से। Global warming बढ़ने से एक और ख़तरा ये है कि इसके बढ़ने से बैक्टीरिया, जरासीम यानी कि जर्म्स और आप बोल सकते हैं वायरस बहुत ज़्यादा पनप रहे हैं। डेमो तो आप लोग देख ही लिए, कोरोना वायरस आया था, पेंडेमिक सिचुएशन चल रहा था, तो डेमो तो आप लोग देख लिए। किसकी वजह से? ये सब Global warming की वजह से ही तरह तरह के बैक्टीरिया, जर्म्स और वायरस वगैरह पनपते रहते हैं और तरह तरह की बीमारियां होती हैं। ठीक है, और एक और वजह है Global warming बढ़ने का, वो है पॉल्यूशन यानी कि प्रदूषण।
अगर पोल्यूशन होगा तो ऑब्वियसली बात है गैस निकलेगा, गैस निकलेगा तो ग्रीन हाउस की बढ़ंती होगी, और जब ग्रीन हाउस बढ़ेगा तो Global warming तो बढ़ेगा ही, ठीक है। ये सारा चीज़ एक दूसरे से कनेक्टेड है। पोल्यूशन की वजह से आप लोग जानते हैं ओजोन लेयर जो है ना वो भी उसमें क्षय हो रहा है, यानी कि ओजोन लेयर भी और और भी ज़्यादा पतला हो रहा है। ओजोन परत को आप लोग जानते हैं जो कि हमारे लिए एक तरह से सुरक्षा का कवच है, जो सूरज से आने वाली हानिकारक किरणों को रोक लेता है और अच्छी किरणों को पृथ्वी पर भेजता है, ठीक है। तो ओजोन लेयर जितना ही मोटा रहेगा हमारे लिए और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। लेकिन हो ये रहा है कि पोल्यूशन, प्रदूषण ज़्यादा होने की वजह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन मतलब गैस निकलने की वजह से, स्प्रे आप बोल सकते हैं परफ्यूम वगैरह ज़्यादा यूज़ करने की वजह से, ज़्यादा आप बोल सकते हैं जो बड़े बड़े फैक्ट्री से वेस्ट मटेरियल निकलते हैं नदी तालाबों में फेंकने की वजह से, मतलब एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन होने की वजह से सबसे ज़्यादा जो है ना ओजोन लेयर और भी ज़्यादा पतला होते जा रहा है और उसमें छिद्र होते जा रहा है, जिसके वजह से सूरज से आने वाली हानिकारक किरणें पृथ्वी पर आ जा रही हैं, ठीक है। और उन हानिकारक किरणों से तरह तरह के बीमारियां होती हैं, त्वचा कैंसर हो जाता है, और आजकल सबसे ज़्यादा चर्म रोग देखा जा रहा है, स्किन डिजीज़, खुजली वगैरह, ठीक है। तो ये सब क्या है? ये सब ओजोन लेयर के पतला होने की वजह से है। हानिकारक सूरज की जो किरणें होती हैं वो पृथ्वी पर एंटर कर जा रही हैं। क्यों? क्योंकि पोल्यूशन ज़्यादा है, ठीक है। और एक तो ये Global warming तो बढ़ रहा है। तो ये सारा अगर मैं आप लोगों को नुकसान गिनवाऊँ ना, अकाउंट करवाऊँ एक एक करके, तो इसके बहुत सारा नुकसान है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे नुकसान हैं, ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक, ख़तरनाक और दर्दनाक बात है। Global warming को किसी तरह बचने से, बढ़ने से अब रोकना होगा। अब बचाव क्या है? अब बात आती है कि हम लोग Global warming से कैसे बचें, Global warming को बढ़ने से कैसे रोकें। अब बात आती है बचाव की। तो सबसे पहले काम हम लोगों को और सबसे बड़ा काम यही है कि जंगलों को कटने से रोकना होगा। जितना ज़्यादा हो सके पेड़ पौधों को फलने फूलने दिया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधों को लगाने की तहरीक यानी कि आंदोलन चलाई जाए। तो जितना ज़्यादा हो सके पेड़ पौधों को लगाएं। गैस फेंकने वाली मोटर गाड़ियों पर पाबंदी लगाई जाए। जितने भी गैस फेंकने वाली, गैस निकालने वाली गाड़ियाँ हैं, मोटर गाड़ियाँ हैं, बस ट्रक वगैरह, उन सभी पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, पाबंदी लगा दी जानी चाहिए। दुनिया के जो बड़े बड़े तरक्की याफ्ता मुल्क ममालिक हैं, यानी कि दुनिया के बड़े बड़े जो विकसित देश हैं, जैसे कि अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, चीन, जापान, इंग्लैंड, कोरिया और रूस, इन सभी ममालिक को ग्रीन हाउस गैस के मकदार को कम करनी होगी। ये बड़े बड़े विकसित देश हैं और इनको ग्रीन हाउस गैस का जो इंक्रीजमेंट है कम करना होगा, क्योंकि विकसित देश है तो बड़ी बड़ी फैक्ट्री होती है और बड़ी बड़ी फैक्ट्री से जो वेस्ट मटेरियल निकलता है उसको नदी तालाब में फेंक दिया जाता है या फिर ज़मीन को गड्ढा करके उसमें डाल दिया जाता है, जिससे एयर पोल्यूशन या फिर वाटर पोल्यूशन वगैरह होता है। तो ये मतलब जितने भी ममालिक है जो विकसित ममालिक यानी कि आप बोल सकते हैं तरक्की याफ्ता, मतलब जो विकसित देश है, अगर ग्रीन हाउस गैस के मकदार को कम करें तो फिर हम Global warming पर काबू पा सकते हैं, मतलब Global warming को बढ़ने से रोक सकते हैं। आगे देखिए, 2007 ईस्वी में क्योटो में इसके लिए कॉन्फ्रेंस भी हुई थी। याद रखना है कब, 2007 ईस्वी में, कहाँ पर, तो क्योटो में। 2007 में क्योटो में Global warming को लेकर कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसमें दस्तावेज़ तैयार किए थे, दस्तावेज़ तैयार किए गए थे और उस दस्तावेज़ पर अलग-अलग मुल्क के लोग आकर साइन किए थे, सिग्नेचर किए थे और वचन लिए थे कि जितने भी Global warming को कम करने के अकदाम हैं, यानी कि कदम, जो भी नियम कानून है उसको हम अपनाएंगे और जितना ज़्यादा हो सके हम कोशिश करेंगे कि Global warming को कम किया जा सके। मतलब Global warming को करने, कम, कम करने के लिए जितने भी कदम हैं, जितने भी नियम हैं, जितने भी एक्टिविटी है, सरगर्मियां हैं, हम सभी सरगर्मियों को अपनाएंगे और Global warming को कम करने में हम अपना अहम योगदान देंगे। ये सभी अलग-अलग मुल्क, अलग-अलग देश के लोग आकर इस दस्तावेज़ पर सिग्नेचर किए थे और वचन लिए थे। ठीक है, अमेरिका के साबिक़ नायब सदर यानी कि पूर्व उपाध्यक्ष, अमेरिका के पूर्व, पूर्व उपाध्यक्ष एलगोरे, क्या नाम है, एलगोरे ने पूरे मुल्क में घूम घूम कर Global warming से बचने के लिए तकरीरें की, इश्तहारात तकसीम किए और एक किताब भी तसनीफ़ की। अमेरिका के जो साबिक़ नायब सदर एलगोरे जी हैं ना, उन्होंने पूरे मुल्क में घूम घूम कर Global warming से बचने के लिए तकरीरें किए थे और एक किताब भी उन्होंने तसनीफ़ की, लिखी और सभी लोगों को बांटी। और उस किताब में Global warming से बचने के कुछ नियम कानून, रूल रेगुलेशन वगैरह लिखे गए थे। क्या, किस तरह हम Global warming से बच सकते हैं, कैसे Global warming को बढ़ने से रोक सकते हैं, ये सारा चीज़ उस किताब में लिखा गया था। तो ये जो एलगोरे हैं ये पूरा मुल्क में घूम घूम कर Global warming से बढ़, Global warming से बचने के लिए लंबी लंबी तकरीरें करते रहे हैं और ये किताब भी सभी लोगों को बांट दी है। ठीक है, 27 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर 2008 तक, यानी कि 5 दिन, 27, 28, 29, 30, 31, 5 दिन हो रहा है ना, 27 से 31, तो 5 दिन 27 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर 2008 ईस्वी तक, यानी कि 5 दिनों का बाल व ज्ञान कांग्रेस, चाइल्ड साइंस कांग्रेस नागालैंड के शहर दीमापुर, याद रखिएगा दीमापुर में मुनाकिद हुआ। देखिए 27 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर, 5 दिनों का बाल व ज्ञान कांग्रेस नागालैंड के कौन से शहर दीमापुर में स्थापित किया गया था। और इस कॉन्फ्रेंस, आप बोल सकते हैं बाल व ज्ञान कांग्रेस, चाइल्ड साइंस कांग्रेस में मेहमान खसूसी के तौर पर, यानी कि चीफ गेस्ट के तौर पर साबिक़ नायब सदर हिंद, यानी कि हिंदुस्तान के भूतपूर्व राष्ट्रपति और आलमगीर शोहरत याफ्ता साइंसदां, यानी कि पूरी दुनिया के मशहूर शोहरत याफ्ता साइंटिस्ट जनाब ए पी जे अब्दुल कलाम आज़ाद मौजूद थे। इस चाइल्ड साइंस कांग्रेस जो कि नागालैंड के शहर दीमापुर में स्थापित किया गया था, इस कांग्रेस में, चाइल्ड साइंस कांग्रेस में ए पी जे अब्दुल कलाम ये शिरकत किए थे, ये चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाए गए थे और वहाँ पर मौजूद थे। और इस पाँच रोज़ के कांग्रेस के दो ही मौज़ूआत थे, पॉल्यूशन और Global warming. ये पाँच दिनों का जो बाल विज्ञान कांग्रेस था इसके दो ही मौज़ूआत यानी कि दो ही टॉपिक थे, एक पॉल्यूशन और दूसरा Global warming, यानी कि किसी तरह पॉल्यूशन और Global warming को कम करो। पॉल्यूशन और Global warming को लेकर ही ये पाँच दिनों का बाल विज्ञान कांग्रेस स्थापित किया गया था। बत्तीस सूबों से पाँच सौ छप्पन तलबा व तलबात को चुन चुन कर उसमें शिरकत करने का मौका दिया गया था। इस बाल विज्ञान कांग्रेस में बत्तीस अलग अलग प्रांतों से पाँच सौ छप्पन छात्र और छात्राओं को शिरकत करने का मौका दिया गया था, ठीक है। और एक हज़ार एक सौ पैंसठ असातिज़ा यानी कि टीचर भी शामिल हुए थे इस चाइल्ड साइंस कांग्रेस में, ठीक। और जैसा कि मैं आप लोगों को बता ही दी कि बाल विज्ञान कांग्रेस इस पाँच दिनों के बाल विज्ञान कांग्रेस में जनाब ए पी जे अब्दुल कलाम आज़ाद जो है ना वो मौजूद थे। तो ए पी जे अब्दुल कलाम जो है वो पॉल्यूशन और Global warming इन सभी मसला से निजात पाने के लिए, छुटकारा पाने के लिए आप बोल सकते हैं पॉल्यूशन Global warming से बचने के लिए एक जादुई मंत्र बताया था। और वो जादुई मंत्र ये है कि 10 से 17 साल की उम्र वाले 20 लाख बच्चे पाँच पाँच पेड़ लगा दे तो हमारे ज़्यादातर मसाइल हल हो जाएंगे। ये ए पी जे अब्दुल कलाम के द्वारा दिया गया जादुई मंत्र था। 10 से 17 साल के अगर 20 लाख बच्चे पाँच पाँच पेड़ लगा दे तो हमारे ज़्यादातर मसाइल हल हो जाएंगे। मतलब इन सभी चीज़ों के ऊपर हम लोग काबू पा सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये जादुई मंत्र ए पी जे अब्दुल कलाम ने बताया था और उस वक्त बताए थे ना, और लोगों को बोल सकते हैं आलस आ जाती है और ये जादुई मंत्र बताने के बाद कोई अपने ऊपर हंड्रेड परसेंट अप्लाई करे तब ना, ठीक है। तो खैर ये बहुत अच्छा जादुई मंत्र था और इससे निजात, छुटकारा भी पाया जा सकता है Global warming से और पॉल्यूशन से। तो हर इंसान को चाहिए कि ये जादुई मंत्र जो है ना अपने आप के ऊपर अप्लाई करे। आप लोग छात्र हैं ना, आप स्टूडेंट हैं, सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो आप जानते हैं और इस जो भी आप सीखते हैं उसको, उस ज्ञान को जो है ना आप दूसरों तक भी शेयर करें, दूसरों को भी बताएं। जैसे कि आप लोग अभी ये जादुई मंत्र जान गए कि हाँ 10 से 17 साल की उम्र वाले 20 लाख बच्चे अगर पाँच पाँच पेड़ लगा देना तो पोल्यूशन और Global warming जैसे मसला को हम लोग हल कर सकते हैं, ठीक है। मतलब इन सभी चीज़ों से छुटकारा पा सकते हैं। तो आप लोग छात्र हैं, आप लोगों को, को कन्विंस करें, आप अपने आसपास के जितने भी 10 से 17 साल की उम्र वाले बच्चे हैं उनसे बोलिए कि हर एक एक बच्चा पाँच पाँच पेड़ लगाए, आप भी लगाइए, ठीक है। तो ये आप अपना एक अहम योगदान दे सकते हैं Global warming को कम करने के लिए, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर तो हो जाता है चैप्टर कंप्लीट, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस चैप्टर से हमें एक तरह से मोटिवेशन मिलता है कि हमें भी इस दुनिया के जितने भी लोग हैं सभी लोगों को Global warming को कम करने के लिए ये अहम इक़दाम उठाना चाहिए। मतलब ये जादुई मंत्र अपने आप के ऊपर अप्लाई करना चाहिए और जो भी कदम उठाए गए हैं Global warming को लेकर उस पर हंड्रेड परसेंट अमल करना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर हो जाता है आप लोग का चैप्टर कंप्लीट पूर्ण रूप से। हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बता दी, सारा पॉइंट जो भी आप लोग के बुक में लिखा गया था हर एक एक पॉइंट आप लोग सीख गए, समझ गए और यहाँ पर फाइनली पूर्ण रूप से चैप्टर कंप्लीट हो गया। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, पूरा चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया है, ठीक है। और वीडियो को शेयर कर दे, अभी तक शेयर नहीं किए थे तो अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, समझ सके कि आखिर Global warming है क्या चीज़, कैसे कम किया जा सकता है, और वो लोग भी अपना अहम योगदान दे सके Global warming को कम करने के लिए। तो जितना ज़्यादा हो सके अपने रिश्तेदारों, पड़ोसी, दोस्तों, जो कि चाहे वो पढ़ रहा हो या फिर नहीं भी पढ़ रहा हो, सभी के लिए ये चीज़ जानना ज़रूरी है, तो शेयर कर दे। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।